बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव इस वक्त हमारे साथ हैं। तेजस्वी जी, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि लालू यादव की तबीयत अचानक कल रात में ख़राब हुई, अभी कैसे है आपके पिताजी की तबीयत?
और देखिए, अभी जांच प्रक्रिया चल रही है। काफ़ी टेस्ट जो हैं, जैसा वहाँ के डॉक्टरों ने कहा है, जो जो टेस्ट कराने हैं वो कराया जा रहा है। और आप लोग सब लोग जानते हैं कि लालू जी हार्ट पेशेंट भी हैं, किडनी जो है मात्र पच्चीस फीसदी काम कर रहा है, निमोनिया पाया गया है और सिटी स्कैन के बाद या और बाकी रिपोर्ट्स के बाद ही हम इस पे कुछ कह सकते हैं। लेकिन हम लोग परिवार के लोग चिंतित थे। कल अचानक से आनन फानन में हम लोगों को पता चला कि उनको जो है सांस लेने में जो है वो दिक्कत हो रहा है, दम फूल रहा था। तो हम लोग सब लोग परेशान थे, चिंतित थे। और आज हम अपनी माँ अपने भाई के साथ जो है रांची जा रहे हैं और हमने वहाँ के जेल <clears throat> अधिकारियों से भी हमने अनुमति मांगी है कि हमें परमिशन दिया जाए। विशेष परिस्थिति में तबीयत बिगड़ने के कारण अति तबीयत जो है वो बिगड़ा है, इसमें हम लोगों को उनसे मुलाकात करने का मौका।
क्या आपको लग रहा है रिम्स में वो प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिल पा रही लालू जी को? आप लोगों ने पहले भी एम्स में दिल्ली रेफ़र करने की आप लोगों ने बात कही थी, अभी बीच में वो जो डायरेक्टर का बंगला है वहाँ पर रह रहे थे, हालांकि उसको फिर जेल जेल मैनुअल का उल्लंघन बताया गया, वापस से उनको रिम्स भेजा गया। आप लोगों की अब क्या मांग रहने वाली है?
नहीं, देखिए, जो ट्रीटमेंट जो है वो चल रहा है और मैं किसी की शिकायत नहीं कर रहा और कोई भी परिवार के लोग कोई भी हों वो तो चाहेंगे ही कि बेहतर इलाज हो, बेहतर जो है वो सुविधा मिले। अभी जब तक टेस्ट रिपोर्ट्स नहीं आ जाते हैं तो इस पे मेरे ख्याल से कुछ कहना वो ठीक नहीं है। जब तक डिजीज़ डिटेक्ट नहीं होता तब तक अभी कुछ कहना उचित नहीं है। क्या पाया जाता है, नहीं पाया जाता है, उसका इलाज वहाँ हो सकता है, नहीं हो सकता है या कहीं और हो सकता है, तो वो तो रिपोर्ट के आधार पर ही आप जो है एनालाइज करने के बाद ही आप कुछ इस पे कुछ कह सकते हैं। हालांकि पहले तो हम लोग सब लोग हैं कि एक बार उनसे मुलाकात हो जाए ताकि देख सकें और जान सकें।
बिहार सरकार ने एक नया सर्कुलर जारी किया है, एडवाइजरी जारी की है इनफैक्ट, जिसमें एडीजी ने कहा है कि सोशल मीडिया पर अगर बिहार के किसी नेता, मंत्री या किसी अधिकारी के बारे में आपने कुछ अपशब्द कहे तो आप पर साइबर एक्ट के तहत या आईपीसी के तहत कार्रवाई होगी।
देखिए, नीतीश कुमार जी से बिहार संभल नहीं रहा, थक चुके हैं। और मैं अभी भी कहता हूँ, नीतीश कुमार जी भ्रष्टाचार के भीष्म पितामह हैं। इनके शासनकाल में लगभग साठ बड़े घोटाले हुए, लगातार लगातार अपराध का जो ग्राफ है वो बढ़ता जा रहा है, मर्डर, लूट, हत्या बढ़ती जा रही है। और शायद नीतीश कुमार जी ये भूल गए हैं कि ये बिहार है और वैशाली में ही लोकतंत्र की जननी है, यहीं से लोकतंत्र की शुरुआत हुई थी और इसका पूरी तरीके से नीतीश कुमार जी मखौल उड़ा रहे हैं। आपने देखा होगा गर्दनी बाग में जो सरकारी जगह है जो चिन्हित किया गया कि यहाँ धरना प्रदर्शन करते, वहाँ नहीं बैठने दिया जा रहा। सोशल मीडिया में जो लोग बोल रहे हैं उनको डराया धमकाया जा रहा है कि आपको जेल भेज दिया जाएगा।
आपने चेतावनी दी है।
तो नहीं नहीं, चेतावनी देते हैं, हम तो कह रहे हैं अभी भी गिरफ्तार करना तो करिए। नीतीश कुमार जी भ्रष्टाचार के बीच में तामा है, हर जगह आरसीपी टैक्स लिया जा रहा है। इनके सरकार ने कितने अपराधियों को संरक्षण दिया है। खुद इन्हीं के आईएएस अधिकारी लिखते हैं कि जेडीयू के लोग जो हैं उस थाने के साथ जो है शराब बिकवाने का काम करते हैं।
जेडीयू के लोग कह रहे हैं कि आपके ऊपर भी कार्रवाई होगी, जो उखाड़ सकते हो उखाड़ लो।
हमको कौन, जेडीयू के लोग कौन है?
अजय आलोक।
चौथी, चौथी नंबर की पार्टी जिसको इलेक्शन कमीशन ने तीसरी नंबर की पार्टी बनाया है। इन लोगों का यही व्यवहार रहेगा तो विलुप्त हो जाएंगे।
तो नेता प्रतिपक्ष का साफ तौर पर यह कहना है कि अगर यही हालात रहे तो चौथे नंबर की जो पार्टी है वो विलुप्त हो जाएगी बिहार से, और लोकतंत्र की जो जननी है बिहार, वहाँ पर आवाज़ दबाने की कोशिश की जा रही है। ये कहना है बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव का। उत्कर्ष कुमार सिंह, bihar tak, पटना।